जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, इंडिया के अंदर लगभग हर व्यक्ति का सेविंग अकाउंट है और आजकल तो माइनर हो या स्टूडेंट हो, हाउस वाइफ हो, सभी का सेविंग अकाउंट ओपन हो चुका है। लेकिन income tax department और GST डिपार्टमेंट आपके सभी Transactions को कब देख सकता है, कब आपको नोटिस भेजकर पूछ सकता है कि ये पैसा कहाँ से आया था, आपको किस तरह से Transactions करने हैं ताकि इन फ्यूचर में आपको किसी भी तरह की दिक्कत का सामना ना करना पड़े। इसके साथ में दोस्तों, अगर आप एक बिजनेसमैन हैं तो आप बट ऑब्वियस सी बात है करंट अकाउंट के अंदर ही अपने सारे Transactions करते होंगे। अगर आपने GST ले रखा है या नहीं ले रखा है, किन कंडीशंस में कितना रुपए आप जमा करवा सकते हैं और कब income tax department आपको नोटिस भेज सकता है और कैसे आप इस नोटिस को आने से बच सकते हैं कि आपको नोटिस आए ना, किन किन बातों का आपको ध्यान में रखना है। तो इन सभी चीज़ों का हम दोस्तों इस video में विस्तार से डिस्कस करने वाले हैं। देर ना करते हुए video को स्टार्ट करते हैं। Video अच्छी लगी हो तो लाइक करके दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
Saving account, current account and income tax notice. जी हाँ दोस्तों, इनकम टैक्स और GST की क्या लिमिट है, सेविंग अकाउंट और करंट अकाउंट में आप कितना कितना पैसा जमा करा सकते हैं, इन सभी के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसे कि आपको पता होगा, इंडिया की आबादी बहुत ज़्यादा है, 135 करोड़, अभी हो सकता है 150 करोड़ के लगभग चली जाए और हर पर्सन का यहाँ पे दोस्तों सेविंग अकाउंट आपको मिल जाएगा, क्योंकि ऐसा कोई भी व्यक्ति जन धन योजना के बाद में हर व्यक्ति का लगभग जो है सेविंग अकाउंट खुल गया था। इवन 18 साल से कम का बच्चा है, माइनर है, स्टूडेंट है, उनका भी खाता खुल गया है। और लगभग जो बिजनेस है दोस्तों वो सारे के सारे अपना करंट अकाउंट के अंदर ट्रांजैक्शन करते हैं। तो दोनों ही लोगों के बारे में हम डिस्कस करेंगे, सेविंग और करंट अकाउंट के क्या-क्या Transactions के लिमिट होते हैं। तो आफ्टर डीमोनेटाइजेशन दोस्तों गवर्नमेंट ने कैश के रिगार्डिंग बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट रूल है वो बना दिए थे, क्योंकि कैश ही एक ऐसी चीज़ है जिसमें कि इनकम टैक्स की चोरी करने का बहुत ज़्यादा चांसेस है वो रहते हैं। तो जैसे कि आपको बताया मैंने, किसी भी बैंक में, पोस्ट ऑफिस में, कोऑपरेटिव बैंक में आप अपना अकाउंट है ये खुला सकते हैं और कितनी भी अमाउंट है वहाँ पे आप जमा करवा सकते हैं। दोस्तों बैंकर्स है, मोस्ट ऑफ द केसेस में आपको कोई भी इंक्वायरी परेशान नहीं करते हैं। वो अलग बात है कि नया खाता खुलाया और आपने एक लिमिट से ज़्यादा ही Transactions कर दी या ऐसी Transactions कर दी जो आपके प्रोफाइल के अगेंस्ट जा रही है। अगर आपने बताया मैं सैलरी पर्सन हूँ तो आपके हर महीने में सैलरी आ सकती है ज़्यादा से ज़्यादा, और तो कोई इनकम आपकी वहाँ पे अमाउंट वहाँ पे नहीं आ सकती है। तो इस तरह से बैंक या पोस्ट ऑफिस को कोई भी दिक्कत नहीं होती है कि आप कितना भी Transactions करें, बल्कि उन्हें तो ये होता है कि आप ज़्यादा Transactions करेंगे तो उनका ज़्यादा बिजनेस वहाँ पे शो होगा। लेकिन income tax department और GST डिपार्टमेंट को बहुत ही तकलीफ होती है जब आप बैंक में लेन देन करते हैं, जब आपके बैंक में पैसा आता है तो उन्हें ये डर रहता है कि कहीं चोरी ना कर रहा हो ये व्यक्ति, टैक्स की चोरी ना कर रहा हो। तो इसलिए इन इनकम टैक्स और GST डिपार्टमेंट को ये पावर दी गई है कि आप किसी भी व्यक्ति को नोटिस भेजकर पूछ सकते हैं कि भाई साहब आपके खाते में ये जो लेन देन हो रहा है, इतना लेन देन क्यों हो रहा है, ये पैसा कहाँ से आ रहा है, क्या आपने इसके ऊपर टैक्स चुकाया है।
अगर आपने दोस्तों सारे के सारे अमाउंट पर टैक्स चुकाया है, ऑन रिकॉर्ड आपका पैसा आ रहा है, आपकी सेल है, सर्विस है, गिफ्ट है, लोन है, तो आपको किसी भी तरह की घबराने की ज़रूरत नहीं है। चाहे आप एक करोड़ रुपए भी जमा करा देते हैं अपने खाते में, कोई आपको पूछने वाला नहीं है। अगर कोई पूछता है तो हम उसका रिप्लाई दे सकते हैं। सेविंग अकाउंट की जो लिमिट है दोस्तों, वो आपको हर किसी को पता होगी कि 10 लाख रुपए है, लेकिन इस लिमिट का असली मायना क्या है वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि 10 लाख रुपए एक बैंक में है, कैसे हैं, कितने रुपए पूरे फाइनेंशियल ईयर के हैं। आपको कहीं से भी इजीली पता लग जाएगा कि एक साल के अंदर 10 लाख रुपए या उससे ज़्यादा आप किसी सेविंग अकाउंट में जमा करा देते हैं तो इनकम टैक्स का नोटिस आने की संभावना रहती है। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, इसका एक्चुअल मीनिंग क्या होगा वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। मैं कह रहा हूं दोस्तों, अगर आपने 50 लाख भी जमा करा दिए फिर भी आपको नोटिस नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि आपने उसको इस तरह से जस्टिफाई कर दिया है, एक्सप्लेन कर दिया है आईटीआर में पहले से ही, तो आपको नोटिस आने की संभावना 1% ही रह जाती है। तो सबसे पहले मैं बताऊंगा कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने हर बैंक वाले को ये लिमिट दी है, उनको ये पावर दी है, उनको ये आप बोल सकते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है कि आपको जो भी Transactions आपकी होगी 10 लाख रुपए से ज़्यादा की, तो आप एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर, फाइनेंशियल ईयर दोस्तों आपको पता होगा अभी जो फाइनल करंट जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है अप्रैल 22 से लेकर के मार्च 23 वाला फाइनेंशियल ईयर है यहाँ पे चल रहा है, तो उस बैंकर को ये रिपोर्ट इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को देनी पड़ेगी कि भाई साहब इस व्यक्ति ने 10 लाख रुपए या ज़्यादा का कैश विड्रॉल या डिपॉजिट करवा दिया। दोस्तों दोनों में से कोई एक भी कंडीशन हो जाती है तब ये सूचना इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास चली जाएगी। फॉर एग्जांपल आपके खाते में किसी ने 15 लाख रुपए का चेक दिया है, लेकिन आपने 11 लाख रुपए उसको नगद विड्रॉल कर लिया है, निकाल लिया है, फिर भी ये सूचना इनकम टैक्स को जमी चली जाएगी कि आपने ये पैसा कहाँ पे यूज किया है। क्योंकि ऐसा नहीं है जो पैसा जमा कराया है उसका ही नोटिस आ सकता है, आपने नगद निकाला है उसका भी आपको नोटिस भेज सकते हैं। इसके लिए सेक्शन एक सौ चौरानवे एन भी नया बना दिया है, उसके ऊपर भी अगर आप, अ, ज़्यादा कैश निकालते हैं तो टैक्स TDS आपका कट जाएगा। वो हमने पहले काफ़ी वीडियोज़ में बताया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कि पैसा निकालने पर भी कब आपका टैक्स लगता है, TDS लगता है, वो भी आप उसमें देख सकते हैं। लेकिन मज़े की ये बात है दोस्तों, एक बैंक को ये नहीं पता कि उनका जो कस्टमर है वो दूसरे बैंक में कितना Transactions कर रहा है, वहाँ पे उसने कितना रुपया जमा कराया है। तो फॉर एग्जांपल अगर आपने एक बैंक में 9 लाख रुपए जमा करा दिया है और दूसरे बैंक में 9 लाख रुपए जमा करा दिया है, ना तो ये बैंक वाला आपकी रिपोर्ट भेजेगा और ना ही ये बैंक वाला रिपोर्ट भेजेगा। तो इस तरह से दोस्तों ये लूप होल है, कई लोग यूज कर भी रहे हैं। लेकिन जब ये मामला आपका इनकम टैक्स के सामने आ गया फिर वो आपके सभी अकाउंट्स वहाँ पे मंगाए जाते हैं। हालांकि ये रिपोर्टिंग आपकी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में नहीं जाएगी कि आपने 9 और 9 18 लाख रुपए जमा करवाए हैं, क्योंकि दोनों बैंकों की लिमिट क्रॉस नहीं हुई है तो दोनों ही बैंक वहाँ पे इन्फॉर्मेशन नहीं देंगे। लेकिन दोस्तों कई बार आपका केस है किसी ना किसी सेक्शन के अंदर खुल गया, अगर कनेक्टिंग केस खुल गया तो उसमें क्या होगा कि आपके सारे के सारे अकाउंट है वहाँ पे मंगवाए जाएंगे, फिर आपको जो है एक्सप्लेन करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि पैन कार्ड है आपका सभी बैंक अकाउंट के अंदर लगा हुआ है, वहाँ पे लिंक करा रखा है।
तो ऐसा नहीं है कि आपने ये लिमिट क्रॉस कर दी तो आपको 100 परसेंट नोटिस आएगा ही आएगा, ऐसा कोई श्योरिटी नहीं होती, लेकिन फिर भी हमें सेफ साइड लेके चलना होता है। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से डरना दोस्तों ज़रूरी है ताकि आपको बिना मतलब की परेशानी, मेंटली हरासमेंट, आपको टैक्स है वो ना लगे। अब इसके बाद बात करते हैं आईटीआर फाइलिंग जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है यहाँ पे। कहाँ पे? जब आप इस तरह की Transactions करते हैं। अगर आपने 10 लाख रुपए से ज़्यादा का Cash deposit या withdrawal किया है और आपने अपनी आईटीआर समय समय पर भर रखी है तो उससे क्या होगा दोस्तों, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ऐसे नहीं है कि मुंह उठा करके आपको नोटिस भेज देंगे। आपका जैसे ही डाटा बैंक से वहाँ पर आएगा तो ये डाटा जो है छः साल तक डाटा जो है आपका इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास आ सकता है, रह सकता है, या डिपार्टमेंट आपसे जो इन्फॉर्मेशन पूछ सकता है। तो उसमें क्या होगा दोस्तों, जो बैंकर है वो इनकम टैक्स को डेटा दे देगा कि इस व्यक्ति ने सपोज करो पंद्रह लाख रुपए इसने जमा करवाए हैं। अब आपकी इनकम टैक्स की रिटर्न उठाई जाएगी। जिस साल में आपने पंद्रह लाख रुपए जमा कराए थे उस साल में लेट्स सपोज आप सेल परचेज का काम करते हैं और आपने बीस लाख रुपए पहले से ही अपनी सेल दिखा रखी है, तो क्या होगा दोस्तों इस मामले में, आपने बीस लाख की सेल दिखाई है तो हो सकता है ये बीस लाख रुपए आपने जो है नगद जमा कराया था, ये सारा सेल का पैसा हो, तो आपको नोटिस आने की संभावना बिल्कुल ही कम हो जाएगी। वहीं पर ही अगर आपकी इनकम टैक्स रिटर्न उन्होंने उठाई और वहाँ पर सैलरी की इनकम आ रही है सिर्फ पाँच लाख रुपए, तीन लाख रुपए और पंद्रह लाख रुपए आपके नगद जमा हो रहे हैं, तो अब वहाँ पे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट वालों के दिमाग में घंटी बज जाएगी कि ये पैसा, बाकी का पैसा यहाँ पे कहाँ से आया था। तो इस तरह से दोस्तों अगर आपकी आईटीआर जस्टिफाई कर रही है आपकी इनकम, अब लेट्स सपोज पिछले तीन सालों में आपने आठ आठ लाख रुपए की आपने इनकम कमाई थी, तो चौबीस लाख रुपए आपके पास में अगर एक नंबर की पूंजी पड़ी है, वो किसी से ली आपने या कैसे भी करके आपने जमा करवाया, तो आपकी इनकम वो हो गई। आपने मैंने बताया सेल करी है, सर्विस करी है, मतलब इस तरह से अगर आपकी आईटीआर जस्टिफाई कर रही है कि ये बंदे की जो कैश Transactions हुई है ये बिल्कुल जेन्युइन है, तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपको कभी भी नोटिस नहीं भेजता है, ना ही आपको परेशान करता है और आपको कोई भी नोटिस नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आपने आईटीआर फाइल नहीं करी है दोस्तों तो दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। क्या सामना करना पड़ेगा दोस्तों? सबसे पहले तो आपको income tax department non filing का नोटिस भेजेगा कि आपने इतना लेन देन किया है और इनकम टैक्स की रिटर्न नहीं भरी है, बताइए कारण क्या है। अब लेट्स सपोज आपने बीस लाख रुपए नगद जमा करवा दिए हैं और इनकम टैक्स की रिटर्न नहीं भरी है, तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट पूछेगा कि भाई साहब ये बीस लाख रुपए कहाँ से आया वो तो बताओ बताओ, साथ में आपने उस साल की इनकम टैक्स की रिटर्न क्यों नहीं भरी है वो भी बताओ कि आपने ये पैसा कहाँ से निकाला या कहाँ जमा कराया, आपने कहाँ से आया। इस लिमिट से ज़्यादा कैश जमा कराने या निकालने के बाद में अगर रिटर्न नहीं भरी है तो चांसेस आपके 99% हो जाते हैं इनकम टैक्स का नोटिस आने के। और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट दोस्तों छः सालों तक आपको ये नोटिस भेज सकता है। 2000 जो आपका 16 वाला नोटिस है वो 2022 तक आपका आ सकता है।
इस तरह से अगर आपने रिटर्न नहीं भरी है तो आपने को रिटर्न भरनी है टाइम टू टाइम। अब हम बात करते हैं दोस्तों करंट अकाउंट की। जैसे मैंने आपको बताया हर व्यक्ति का सेविंग अकाउंट होता है, वैसे ही हर बिजनेस का करंट अकाउंट भी होता है। ये करंट अकाउंट फर्म के नाम से भी हो सकता है और आप इंडिविजुअल नाम से भी खुलवा सकते हैं। जैसे सुमित शर्मा है तो सुमित शर्मा करंट अकाउंट भी कई बैंक वाले खोल देते हैं। तो जैसे सेविंग अकाउंट के अंदर बैंक को बताया गया है, आपको बताना है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को, वैसे ही करंट अकाउंट के अंदर भी ये लिमिट है पचास लाख रुपये रखी गई है। दोस्तों पचास लाख रुपए तो रखी गई है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप पचास लाख रुपए फोर्टी नाइन लाख रुपए जमा करवा देंगे आपको कोई कुछ नहीं पूछेगा, क्योंकि यहाँ पे GST डिपार्टमेंट का भी रोल आ जाता है। GST का थोड़ा सा ओवरव्यू दूं अगर मैं, तो अगर आप बीस लाख रुपए तक सेल देते हैं या चालीस लाख रुपए तक सर्विस देते हैं तब आपको GST का रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है और सारी की सारी अमाउंट पर GST आपको भरना पड़ता है। लेकिन आपने उनचास लाख रुपए जमा करा दिए, आप सोचेंगे कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट तो मुझे नोटिस नहीं भेजेगा क्योंकि मैंने पचास लाख रुपए से कम जमा कराए हैं। लेकिन आपको GST जो है दोस्तों वो बीस लाख रुपए से ऊपर पे लेना था और आपने अठारह परसेंट GST सरकार का खा गए, तो पचास लाख का अठारह परसेंट दोस्तों लगभग नौ लाख रुपए हो जाता है। ये आपसे GST डिपार्टमेंट वाले मांग सकते हैं। तो इस तरह से किसी भी तरह की ऐसी Transactions करने से पहले आपको सौ बार सोचना है कि ये लिमिट्स जो हैं किस लिए डिफाइन की हैं और अदर एक्ट के अंदर भी आपको जो है सारी कंडीशंस को ध्यान में रखना है। और साथ में दोस्तों मैं आपको बता दूं, इन दोनों के अंदर अगर आप ऐसी Transactions करते हैं और उस Transactions को आप ना तो रिटर्न भरते हैं, अगर रिटर्न भरी है फिर भी डिपार्टमेंट ने आपसे प्रूफ मांगा है, जस्टिफिकेशन मांगा है और आप उसको जस्टिफाई नहीं कर पाते हैं, तो ये सारा का सारा कैश है दोस्तों ये आपकी इनकम मान लेगा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट। इनकम मान लेगा मतलब अनएक्सप्लेन कैश क्रेडिट इसको बोलते हैं कि आपके खाते में कैश क्रेडिट हुआ है और उसको आपने एक्सप्लेन नहीं किया है, तो ऐसी सारी की सारी अमाउंट पर आपको हैवी टैक्स इंटरेस्ट पेनल्टी है वो देनी पड़ जाएगी। अनएक्सप्लेन कैश क्रेडिट के अंदर दोस्तों फ्लैट सिक्सटी परसेंट टैक्स देना होता है। ओनली टैक्स से काम नहीं चलेगा, आपको सरचार्ज भी देना पड़ेगा, पेनल्टी भी देनी पड़ेगी। इस तरह से जो फाइनल टैक्स है 83.25 जो है आपका टैक्स बनता है। मान लो आपने 10 लाख रुपए जमा कराए तो आठ लाख बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपसे उसका टैक्स मांग सकते हैं। तो बताओ एक व्यक्ति क्या करेगा, क्योंकि आपको रिकॉर्ड मेंटेन नहीं किए थे आपने दोस्तों, आपने जस्टिफाई नहीं किया है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को ये पैसा कहाँ से आया था, तब ये जो सारा का सारा जो है लास्ट में जो टैक्स लगता है। क्योंकि इससे पहले इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपसे नोटिस भेजकर पूछेगा, शो को नोटिस देगा कि आपके ऊपर ये इन्फॉर्मेशन है, इसके सोर्स बताइए। उसके बाद में अगर वो सेटिस्फाई नहीं होते हैं फिर आपको एक पूछेगा कि आप पर क्यों ना टैक्स लगा दिया जाए। ऐसा नहीं है कि उसको नोटिस आया और सीधा का सीधा वो टैक्स लगा देंगे, ऐसा भी नहीं है दोस्तों। तो आपको क्या करना है, कुछ टिप्स हम डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों। अगर ऐसे Transactions आपसे हो जाते हैं, अगर आप ये करते हैं तो आपको keep cash transactions below the limit.
दस लाख रुपए सेविंग में, पचास लाख रुपए करंट में आपको नहीं जमा कराना है दोस्तों, ना ही नगद निकालना है। और अगर ऐसा मजबूरी भी आ गई आपकी तो दूसरे बैंक अकाउंट को यूज़ कर लीजिए, क्योंकि आपको मैंने बताया था उन दोनों की रिपोर्टिंग अलग अलग होती है, ताकि आपको कम चांसेस रहे इनकम टैक्स नोटिस आने के। और try to transact other than cash. दोस्तों UPI, PhonePe, Google Pay, NEFT, RTGS, भीम पे, आजकल तो डिजिटल ई रुपीज़ भी आ गए हैं, इससे आप Transactions करते हैं तो क्या होगा, ये सारी की सारी Transactions है, रिपोर्टिंग नहीं है। आपने किसी व्यक्ति से दस लाख का चेक ले लिया दोस्तों, तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को इसकी सूचना डायरेक्ट नहीं जाती है, ना ही बैंक बताएगा, और कैश में करते हो तो ये चली जाएगी। तो इसलिए दोस्तों आप अदर देन कैश के अंदर Transactions करने की कोशिश करें। अगर आपको लगता है कि सारे के सारे कैश ट्रांजैक्शन मुझे करने पड़ेंगे, मेरा काम ही ऐसा है, तो आपको उसका रिकॉर्ड है वो मेंटेन करना है, कैश का मेंटेन करना है दोस्तों। कैश बुक होती है, आपके पास इतना पैसा आया, मिस्टर एक्स से आया, मिस्टर वाई से आया, किस लिए आया, कहाँ गया, कैश लेजर होता है वो आपको मेंटेन करना है। बहुत सारे ऑनलाइन काम करने वाले जैसे कि फॉर्म भरते हैं, पैसे भेजते हैं, उन लोगों को ये दिक्कत रहती है। तो आप करंट अकाउंट यूज़ करिए सबसे पहले, तो सेविंग अकाउंट का यूज़ नहीं करना है। जो भी कैश आ रहा है, किसी ने आपको दस हज़ार रुपये दिए और किसी व्यक्ति के खाते में भेजने हैं, आपको पचास रुपये, सौ रुपये, दस रुपये कमीशन मिलता है, तो आप वहाँ पे नोट कर लीजिए कि मैंने रामलाल का ये जो दस हज़ार रुपये है उसके खाते में डाले हैं, और आपने डाले वाली ट्रांसफ़र तो एंट्री आपके पास बोली जाएगी। इस तरह से दोस्तों आपको ये ट्रांजैक्शन है रिकॉर्ड करने हैं, मेंटेन करने हैं। और भी कोई कंप्लाइंसेज होते हैं, जैसे मैंने आपको बताया, अगर आप बीस लाख से ज़्यादा की सर्विस करते हो तो जीएसटी नंबर भी लेना पड़ता है। अगर आपकी संस्था में कर्मचारी ज़्यादा हैं तो पीएफ नंबर भी लेना पड़ेगा। कोई खाने पीने की चीज़ अगर आप बेच रहे हैं तो आपको फूड लाइसेंस भी देना पड़ेगा। इस तरह से बहुत ही सारी सी ये जो चीज़ें हैं दोस्तों, कंप्लाइंसेज हैं, इनको आपको साथ में लेके चलना पड़ता है। आपको ना कि ओनली इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से सचेत रहना है, बाकी कई डिपार्टमेंट है, जीएसटी डिपार्टमेंट है, जीएसटी वाले भी एक्टिव हो जाएंगे बहुत ही जल्दी। अभी जब से जीएसटी लागू हुआ है बहुत ही कम इन्होंने कंप्लाइंस दिखाई है, सख्ताई दिखाई है, कभी भी ये एक्टिव हो सकते हैं। तो इस तरह से आपको सारी की सारी जो है ये कंप्लाइंसेस है, टिप्स है, ट्रिक्स है, उनका ध्यान में रखना है। लिमिट से कम Transactions करना है, अदर देन कैश ट्रांजैक्शन करना है, कैश का जो है रिकॉर्ड आपको मेंटेन करना है। सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों, इनकम टैक्स रिटर्न आपको फाइल करनी है, ताकि आप खुद चल के पहले से ही डिपार्टमेंट को बता दें कि मेरे यहाँ से इनकम आ रही है, ये कैश आ रहा है, ये मेरी सेल है, ये परचेज है, ताकि अगर उनके पास में बैंकर इन्फॉर्मेशन भेजे उसके बावजूद भी इनकम टैक्स डिपार्टमेंट आपको नोटिस ना भेजे, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको एक अच्छे एडवोकेट, CA, टैक्स प्रोफेशनल के पास जाकर के उनको अपना सारा जो केस है वो दिखाना पड़ता है दोस्तों कि मैंने ये Transactions की है, तो अपने आप आपको गाइड कर देते हैं और उसके अकॉर्डिंग ही आपकी इनकम टैक्स की रिटर्न भरते हैं। इसके साथ में आपको CA Sumit Sharma को फॉलो सब्सक्राइब जरूर करना है दोस्तों, ताकि आपका इन्फॉर्मेशन आपको पहुंचती रहे। और हमारा भी हौसला है वो बढ़ता रहे। तो आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करें। अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करें दोस्तों, ये बिल्कुल फ्री होता है, इससे हमारा हौसला बढ़ जाता है। इस इन्फॉर्मेशन को ऐसे लोगों में शेयर करना है जो कैश के Transactions काफ़ी करते हैं या उन्हें इन इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत थी, तो प्लीज़ शेयर भी किया करें दोस्तों। कोई डाउट क्वेरी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम उसका रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। थैंक यू सो मच दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।